बच्चों, आज हम लोग ने पञ्चदश पाठ पढ़ाई करेंगे, यानी चैप्टर फिफ्टीन। और चैप्टर फिफ्टीन में हम लोग ने पढ़ाई करेंगे प्रहेलिका। प्रहेलिका का अर्थ क्या है? पहेली। जैसे आप लोग को भी पता है पहेली क्या है कि किसी वस्तु या विषय का ऐसा वर्णन करेंगे जिसके आधार पर उत्तर देना क्या होगा या उस वस्तु का नाम बताने में बहुत विचार करना पड़ेगा। ठीक है, हम किसी वस्तु या विषय के ऊपर ऐसे विचार करेंगे, ऐसे आ, मतलब वर्णना करेंगे, गूढ़ वर्णना करेंगे, जिसके आधार पर हम उसका नाम बताने में या उस वस्तु का नाम बताने या वो क्वेश्चन का उत्तर देने में क्या होगा, हमको बहुत सोचना पड़ेगा, बहुत सोच समझ कर बहुत विचार करना पड़ेगा। सोच समझ कर बहुत विचार कर करके हम क्या करेंगे, उसका आंसर देंगे या वो वस्तु का नाम बताएंगे। ठीक है, तो देखो, प्रहेलियाँ मनोरंजन की प्राचीन विधा है। वो मनोरंजन की एक प्राचीन विधि है प्रहेली। ठीक है, ये प्रायः विश्व की सारी भाषाओं में उपलब्ध है। ये विश्व में क्या है, सभी भाषा में है, सिर्फ संस्कृत में नहीं है, हिंदी में भी है, इंग्लिश में भी है, सभी भाषा में है। ठीक है, संस्कृत के कवियों ने इस परंपरा को अत्यंत समृद्ध किया है। और ये जो परंपरा है, पहेली का जो परंपरा है, संस्कृत कवियों ने क्या किए, बहुत समृद्ध किया है, इसको बहुत आगे लिए हैं। पहेलियाँ जहाँ हमें आनंद देती है, ठीक है, वही समझ बूझ की हमारे मानसिक और बौद्धिक प्रक्रिया को तीव्रतर बनाती है। जब हमको कोई पहेली पूछता है, हम सोचने लगते हैं कि इसका आंसर क्या होगा। ठीक है, तो जब हम सोचते हैं, हमारे मानसिक और बौद्धिक, हमारे बुद्धि का प्रक्रिया क्या होता है, तीव्र बनता है। ठीक है, इस पाठ में संस्कृत पहेलियाँ, पहेली बूझने की परंपरा के कुछ रोचक उदाहरण प्रस्तुत किए गए हैं। इस पाठ में क्या प्रस्तुत किया गया है, कुछ संस्कृत पहेलियाँ, कुछ संस्कृत के पहेली यहाँ प्रस्तुत किया गया है। चलो देखते हैं क्या पहेली है। कस्तूरी जायते कस्मात्, को हन्ति करिणाङ्कुलं, किं कुर्यात् कातरो युद्धे, मुर्गात् सिंहः पलायते। ठीक है, तो आप लोग देखो, ध्यान दे, ये जो तीनों है, ये तीनों जो पद है, ये तीनों जो शब्द है, ये क्या है, ये तीनों पंक्तियों का आंसर है। ठीक है, ये तीनों जो लाइन है, ये तीनों लाइन का, ये तीनों क्वेश्चन का ये आंसर है। चलो देखते हैं, पहले ये क्वेश्चन का मीनिंग समझेंगे। जब हम इसका अर्थ पता चलेगा फिर हम समझ जाएंगे कि इसका उत्तर क्या है। ठीक है, देखो, कस्तूरी जायते कस्मात्, कस्तूरी किससे उत्पन्न होती है? जायते मतलब उत्पन्न होती है, कि कस्मात् मतलब किससे, कस्तूरी किससे उत्पन्न होती है? मुर्ग से। तो आंसर क्या होगा? मुर्गात। मुर्गात क्या है? मुर्ग से क्या है? कस्तूरी उत्पन्न होती है। फिर देखो, को हंति करीनाम कुलम, को का अर्थ है कौन, हंती का अर्थ है हाथियों, कौन हाथियों करीनाम कुलम, कौन हाथियों का समूह को मार देता है। कुलम मतलब क्या है? समूह, करीनाम मतलब क्या है? मार देते हैं। कौन हाथियों के समूह को मार देता है? कौन मारता है हाथी के, हाथी के समूह को? सिंह। ठीक है, सिंह क्या करता है? हाथियों के समूह को मार देता है। फिर देखो, किम कुर्यात कातरो युद्धे। ठीक है, किम मतलब क्या, ठीक है, कुर्यात करे, कातरो, कातरो का अर्थ है कमजोर व्यक्ति, युद्धे युद्ध में, तो युद्ध में कातर व्यक्ति मतलब कमजोर व्यक्ति की मतलब क्या, कुर्यात क्या करे। ठीक है, तो जो कातर व्यक्ति है, जो कमजोर व्यक्ति है, वो युद्ध में क्या करेगा? भाग जाएगा, क्योंकि उसको पता है वो किसी को मार ही नहीं सकता, क्योंकि वो बहुत कमजोर है। तो कमजोर व्यक्ति हमेशा क्या करते हैं? तो मुश्किलों से भागते हैं। ठीक है, वो भाग जाते हैं, कभी वो मुश्किलों का सामना नहीं करते हैं। तो वो क्या करेंगे? भाग जाएंगे युद्ध से। ठीक है, तो पलायते, पलायते का अर्थ क्या है? भाग जाना। ओके, वो भाग जाए, भाग जाएंगे। ठीक है, इसका आंसर मिल गया आप लोग को। फिर देखो, लेकिन इसमें तो अलग है, इसमें क्या है, इसमें आंसर नहीं दिया गया है ये पंक्ति में। ये पंक्ति में क्या हुआ था, ये तीनों लाइन के नीचे इसका आंसर दिया गया था, इसका उत्तर दिया गया था, लेकिन ये पंक्ति में ये लाइन से ही इसका आंसर है, इसका उत्तर है। ठीक है, हर लाइन में उसका उत्तर है, उत्तर अलग कहीं नहीं दिया गया है। तो देखो, सीमांतिनीषु का शांता, सीमांतिनीषु, सीमांतिनी का अर्थ है नारी। ठीक है, सीमांतिनी का अर्थ है नारी। सीमांतिनीषु मतलब नारियों में, का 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 मतलब है कौन, शांता, शांता मतलब शांत है। नारियों में कौन सबसे अधिक शांत स्वभाव की वाली है? ठीक है, कौन शांत स्वभाव वाली है? देखो इसका आंसर क्या है।
इसका आंसर हम ये पंक्ति में आंसर हम जब ढूंढेंगे, ध्यान दे, पंक्तियों का प्रथम वर्ण, ठीक है, और पंक्तियों का शेष वर्ण मतलब आखिर वर्ण को जब हम मिलाएँगे तो क्या होगा? अंतिम वर्ण को जब मिलाएँगे एक शब्द बन जाएगा। जो शब्द बनेगा वो है ये लाइन का आंसर। ओके, हम पंक्तियों का प्रथम वर्ण और पंक्तियों का शेष वर्ण मतलब अंतिम वर्ण को हम क्या करेंगे? मिलाएँगे, योग करेंगे, ठीक है। और ये दोनों के योग से, ये दोनों के मिलाने से जो शब्द बनेगा वो शब्द होगा ये लाइन का आंसर, ठीक है। चलो हम मिलाते हैं। प्रथम वर्ण क्या है? सी। अंतिम वर्ण क्या है? ता। तो आंसर आ गया हमारे सीता। तो नारियों में कौन सबसे अधिक शांत स्वभाव की है? सीता, ठीक है। फिर देखो, राजा को अभूत गुणतमः, इसका अर्थ क्या है? देखो, राजा, राजा में को अभूत, को अभूत मतलब कौन, अभूत कौन सा राजा, ठीक है, गुणतमः गुण में उत्तम है, ठीक है। राजाओं में कौन से राजा गुणों में उत्तम है, ठीक है। तो साथ जितने सारे राजा थे, सारे राजाओं में कौन सा राजा सबसे गुणों में उत्तम है? तो इसका आंसर चलो ढूंढते हैं। इसका पहला वर्ण क्या है? रा। अंतिम वर्ण क्या है? मह। आ गया हमारे आंसर राम। राम क्या थे? राजाओं में सबसे गुणवान थे, गुणों में उत्तम थे राम, ठीक है। फिर देखो, विद्वद्भिः का सदा बंद्याः। विद्वद्भिः का अर्थ है विद्वानों को, विद्वानों के का कौन, का का अर्थ है कौन, सदा, सदा का अर्थ है हमेशा, बंद्याः बंधन करने के योग्य है। तो क्या है, विद्वानों से, विद्वान के द्वारा कौन सबसे या कौन हमेशा बंधन करने के योग्य है? तो विद्वान के द्वारा कौन सबसे ज्यादा बंधन करने के योग्य है? तो देखो आंसर देखो, बी पहला वर्ण क्या है? वी, अंतिम वर्ण क्या है? द्या, विद्या। तो जब एक विद्वान मंडली बैठते हैं, जब विद्वान लोग बैठते हैं, वो क्या चर्चा करते हैं? विद्या के ऊपर चर्चा करते हैं, हमेशा अपने ज्ञान के ऊपर चर्चा करते हैं, तो विद्वानों से, ठीक है, विद्वान के द्वारा कौन हमेशा वंदन करने के योग्य है? वंदन का मतलब है हमेशा चर्चा करते हैं। तो विद्या को जब विद्वान व्यक्ति बैठेंगे वो थोड़ी ये चर्चा करेंगे कि किसके पास ज़्यादा पैसे है, वो चर्चा करेंगे विद्वान व्यक्ति किसके पास ज़्यादा ज्ञान है, ज़्यादा कौन विद्वान है, ज़्यादा किसके पास विद्या है। तो सब सर्वदा बंद्या क्या है, कौन सब स, हमेशा वंदन करने के योग्य विद्या, जो जिसके पास ज़्यादा विद्या है, जो ज़्यादा गुणवान है, उस वो हमेशा वंदन करने के योग्य, वो हमेशा उसको पूजा करते हैं। ठीक है, फिर देखो, अत्रैवोक्तं न बुध्यते, अत्रैव उक्तम यही कही गई ये बात, ये बात को न बुध्यते, ये सारे बात यहाँ कही गई है, फिर भी मनुष्य के द्वारा फिर नहीं जाना जा रही है, अर्थात पता नहीं चल रहा है। इसी में सारे आंसर है, लेकिन किसी को पता नहीं चल रहा है। ठीक है, अत्रैव उक्तम मतलब यही कही गई बा ये सारे जो बात है, न बुध्यते पता नहीं चलता। ठीक है, नहीं जाना जा रही है, न बुध्यते मतलब नहीं बुध्यते मतलब जानी जा रही है, नहीं जानी जा रही है, मनुष्य के द्वारा ये सारे बात नहीं जानी जा रही है। ओके।